अब बैक आफटर थी ब्रेक हम बात कर रहे हैं रुकाया से जन्होंने बखुभी से लेवल पाज़ कर लिया है लेकिन उन्होंने एक लाइफ़लां का इस्तमाअ कर लिया अब उनके पास बागे सिर्फ एक लाइफलांण चलिए रुकाया आगे बढ़ते हैं दूसरे लेविल की और ख्यान से आपके पास सिर्फ एक लाइफ लाइफ लाइन है ठीक है चलिए दूसरे लेविल का पहला क्वेस्चिन यह रहा आपके कम्प्यूटर स्ट्रीन पर इन मेंसे कौन सी चीज रोजे को बातल कर देती है आपके आप्शिन्स है ए खाय करना बी खुदार रसूल और आईमा अलेमस सलाम पर बहतान लगाना सी खाला पिना या फिर दी ये सब दी ये सब दी ये सब जी महफूस कर दो नूब कम् pleasing नहीं है, कम्पीटर दीआ सब को महफूस कर दीजो बताए कि सही जवाब है नहीं V is the right answer खे करना is vomiting कर गया या फिर रसुल खुदा और आइमा और खुदा पर allegation बहुतान लगाना भी रोजे को बातल कर देता है और अफकोस खाना पीना भी कर देता है इसी के साथ बढ़ते हैं दूसरे question की और ये है एक picture एक जगा की आपको पहचानना ही कौन सी जगा है आपके options है A. मक्का, B. मदिना, C. कूफा, D. इरान इरान आप गई है पिले? जी नहीं तो आपको लगता है D. इरान जी क्यों लगता है आपको D. इरान इराग गई है कभी? नहीं करबला, कभी नहीं नहीं आपको, हम सबको सारत नसीब हो करबला और इरान की लायामी लायामी क्या लगता है आप? D. इरान इस्वा जी आपके बास एक लाइफ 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 लाइन Flipped जोसका आप इस्तिमाल कर सकते हैं अगर आप नहीं दिए हैं करबला या इराक या इरान तो मैं समझती हूँ कि आपको लाइफ लाइफ लाइन ले ले लिने चाहिए Of course, your call क्या लगता आपको थ्यान से इस तस्वीर को देखे रो बताईए पहां की तस्वीर हो सकती है मक्ता, मदीना कूफा या फिर इरान किस जगा की तस्वीर है इरान ही लग रहा है आपको इरान लगता है What should I do? क्या लगता है आपको कूफा कूफा? अभी आप इरान बोल वोई थी या अभी आपको कूफा लगता है तोड़ा गौर से देखने के बाद सा लगा कूफा है कूफा? जी तो क्या करूँ महफूस कर दो? जी कूफे को महफूस कर दो? जी कंपिरसी कूफा को महफूस कर दीजिए बताए कि सही जवाब है या नहीं कूफा is the right answer इरान गलत जवाब होता ये इरान की तस्वीर नहीं है ये कूफे की तस्वीर जो है मस्जिद कूफा जहां इमाम अली नमास पड़ा करते थे हैं और जहां पर उनकुजर बत लगी थी मस्जिद कूफा ये वही जगा है चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं अगला स्वाल आपकी कंपीन स्क्रीन पर रुकाईया ये रहा आपके आप्शन से है A. इमाम अखाज किस अमाम के व्लादत से हुआ ہے A. इमाम अखाज़ी अघ्रादत क्या लगता है B. İmām حسن علیہ السلام B. İmām حسن علیہ السلام जी चो जी महफूस कर दो जी कम्पेटर B. İmām حسن علیہ السلام को महफूस कर दीजिए बताईए कि ये सही जवाब है या नहीं कहां पढ़ा था बुक्स में जब हर इमाम के बारे में पढ़ा है तो मौला अली के बारे में तो नहीं पढ़ा है तो इमाम हसान अले सलाम के बारे में पढ़ा था? जी कि अकी का हाँ अकी के बाद उनका नाम रखा गया था साथ दिन बाद अपने पढ़ा था ये? जी तो ये सही ज़़ा है इमाम हसान अले सलाम is the right answer जो आपने पढ़ा है वो सही है और जब आपने पढ़ा था अब आपको काम आ रहा है चलिए इसी के साथ हम बढ़ते हैं रुकाए ये एक आडियो होगा आपको आडियो सुनना है और बताना है कि ये क्या है? ये क्या है? ए दौाए फरज बी दौाए अहद सी दौाए सहर या फद्दीद दौाए कुमेल ये जो आडियो आपने सुना है वो किसमे मौजूद है? ये वाट में तो रिपीत दौाडियो? या जो प्लीज रिपीत दौाडियो प्लीज? दौाए फरज़ नयanstौद दौाए कुमेल आपको लगता है दीद, दौाए कुमेल जी अवने बागी के दौाज बी पढ़ है? दौाए फजर, दौाए अहद, दौाए सहर दौाए फजर याद है दौाए अहद दौाए कुमेल में गन्फिوجन लग रहा है आपको confused लग रहा है दुआए अहद या पर दुआए कुमेल में जी हम इसे flip करना चाहेगे आप इसे flip करना चाहेंगे जी computer रुकया flip life line का इस्तमाल करना चाहेंगी तो ये सवाल को flip कर दिखेंगे हमारे सामने एक नया सवाल पेश दिखेंगे लेकिन just in case अगर आपको guess करना होता क्योंकि हमें हमारे audience को बताना है कि सही जवाब क्या है तो आप किसे कहती है दुआए अहद दुआए अहद जी दिखते हैं ये सही जवाब होता या नहीं computer B दुआए अहद को मैफूस कर दिखेंगे बताए कि सही जवाब होता या नहीं ये घलत जवाब होता इस वोजवाब होता सही जवाब है दुआए सहर अच्छा कि आपने जो flip कर दिया ना ही ये दुआए कुमेल है ना ही दुआए अहद ये थी दुआए सहर आपकी options है आँखों में दवा डालना और सुर्मा लगाना बी तर लकडी से मिस्वाब करना सी जो लिबास पहन रखा है उसे तर करना या फिर डी ये सब डी ये सब शौक जी महफूस कर दो जी कम्प्यूटर दी ये सब को महफूस कर दी जो बताइए कि सही जवाब है या नहीं इस दे राइट आपसर परफेक्ट ये सब अगर करेंगे तो रोज़ेदार के लिए मकरू है ये तीनों चीज़े चलिए ये तर फिलिप लाइफ फाइन फिलिप क्वेश्चन था अब पांचवा सवाल जो आखरी सवाल है सेकेंड लेवल का ये रहा आपके सामने अगर आपने इसका जवाब दे दिया तो आप यहां से कम से कम 2005 भी चीट कर जाएंगे बड़े ध्यान से आगे बढ़ते हैं ये रहा आपका पांचवा क्वेश्चन अगर दूद पिलाने वाली औरत के रोजा रखने की वज़े से बच्चे को नुकसान पहुँच रहा है तो उस औरत पर रोजा रखना कैसा है आपके आप्शन्स है A. वाजब नहीं है B. मुस्तहब है C. मकरू है D. इन में से कोई नहीं A. वाजब नहीं है A. वाजब नहीं है? जी महफूज कर दू? जी चलिए Computer A. वाजब नहीं है कि महफूज कर दीजा बताए कि सही जवाब है या नहीं Perfect. It's the right answer A. वाजब नहीं है जो औरत दूद पिलाते हैं अगर बच्चे को नुकसान पहुंच रहा है जो उसके लिए वाजब नहीं है रोज़ा रखना चलिए बौत खूब विसी के साथ हमारा दूसरा लेवल कंप्लीट होता है रुकाया Congratulations Thank you अब हम बढ़ते हमारे थर्ड जो आखरी लेवल है आपके पास कोई लाइफ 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 लाही है ठीक है? लेकिन उससे पहले हम एक चोड़ा साब ब्रेक लेना होगा ठीक है? Now that don't go anywhere, we'll be right back after the break